क्लास सेवन, हमने पिछले क्लास में आ रही रवि की सवारी कविता को, कविता का भावार्थ पढ़ा था। अब हम उनके प्रश्नों को करेंगे। तो उससे पहले आ, उनसे जुड़े हुए जो शब्दार्थ हैं उन्हें आपको अपनी कॉपी में लिख लेना है। यहाँ पे दिए गए हैं शब्दार्थ। उन शब्दार्थों का उन शब्दार्थों का आ, उन शब्दार्थों को लिख कर उन्हें आपको याद भी करना है। अब यहाँ देखेंगे यहाँ मौखिक प्रश्न है। तो मौखिक प्रश्न का एक जैसे मैं बता दे रही हूँ कि पहला प्रश्न है किसकी सवारी आ रही है? तो हमने भावार्थ में ही पढ़ा कि रवि की सवारी आ रही है। तो यहाँ पे उत्तर होगा रवि की सवारी आ रही है। इसी तरह से बाकी प्रश्नों को करना है। बाकी प्रश्नों के उत्तर जो कि मैंने जो कविता का अर्थ बताया था उसी से वहाँ से ही हम इनके उत्तर ढूंढेंगे। उसके बाद है लिखित लघु उत्तरीय प्रश्न। यहाँ कुछ थोड़े बड़े प्रश्न होंगे, जैसे सूर्य का पथ किससे सजा है? तो इसका उत्तर भी हमें कविता में जो हमने पढ़ा भावार्थ उसमें ही मिलेगा। जैसे सूर्य का पथ कली कुसुम कलियों और फूलों से सजा हुआ था, हमने पढ़ा। अब इसके बाद जो प्रश्न है इनका उत्तर भी आपको इसी तरह से भावार्थ से ही ढूंढ कर लिखना है अपनी कॉपी में। उसके बाद है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में पहला प्रश्न है, कवि ने पक्षियों को किसके समान कहा है? तो कवि ने पक्षियों को यहाँ पे हम देखेंगे बंदी और चारण के समान कहा है, जो कि कीर्ति गायन कर रहे हैं। तो ये है इसका उत्तर। इसी तरह से बाकी जो प्रश्न है इनका उत्तर भी आपको ढूंढना है कविता से। उसके बाद है बहुविकल्पीय प्रश्न, जो कि मैंने दिखाया है किस तरह से करना है। विकल्प दिए गए हैं, उनमें से सही जो है उसे आपको टिक करना है और ये आपको बुक में ही करना है, किताब में ही करना है। बस प्रश्न और शब्दार्थ को आपको अपनी कॉपी में लिखना है। तो पहला है अनुचर का क्या अर्थ है? तो यहाँ सेवक है और स्वामी, तो अनुचर अर्थात सेवक मैंने टिक कर दिया है। इसी तरह से बाकी प्रश्न के भी उत्तर दिए गए हैं। उसके बाद पठित पद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये जो पद्यांश दिया गया है यहाँ बॉक्स में, इसे पढ़ना है और इससे जुड़े हुए प्रश्नों का उत्तर आपको लिखना है। तो ये हमने पढ़ा है, कविता से लिया गया पद्यांश है, तो इसके उत्तर हमें ढूंढ कर लिखने हैं। तो पहला प्रश्न है, कीर्ति गायन कौन गा रहे हैं? तो कीर्ति गायन यहाँ विहग अर्थात पक्षी गा रहे हैं। तो इसी तरह से हमें पद्यांश से प्रश्नों का उत्तर ढूंढना है, बाकी प्रश्नों का उत्तर। उसके बाद है यहाँ नीचे नीचे दिए वाक्यों में संबंध बोधक शब्द हमें लिखना है। तो यहाँ मैंने जैसे कि उत्तर लिखा है, पहला, बच्चे छत के ऊपर पतंग उड़ा रहे हैं। उसी तरह से यहाँ पहले बता दिया गया है कि संबंध बोधक शब्द क्या होंगे। जो विकार, जो अविकारी शब्द संज्ञा और सर्वनाम का संबंध आपस में जोड़ते हैं उन्हें संबंध बोधक कहा जाता है। जैसे के बिना, के ऊपर, के आगे। इसी तरह से इन शब्दों से ही हमें यह वाक्य पूर्ण करना है जो यहाँ पे दिए गए हैं। तो उसे मैंने यहाँ पे लिख दिया है। नीचे दिए वाक्यों में रंगीन कारक का भेद लिखिए। रंगीन जो शब्द है उनका वो कौन सा कारक है, कौन से कारक का नाम वो है, वो हमें लिखना है। तो पहला है आ रही रवि की सवारी। रवि की की कौन सा कारक होगा? कि संबंध कारक होगा, संबंध कारक का चिन्ह है। उसी तरह से बाकी अन्य कारक है, उन कारकों का चिन्ह जो रंगीन कर दिया गया है उसे हमें बताना है कि वह कौन सा कारक है। यहाँ मैंने उनके उत्तर लिखे हैं। उसी तरह से कविता में समान तुक वाले शब्दों का प्रयोग हुआ है, जैसे कि सारी, सवारी। उसी तरह से हमें यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए हैं, उनका तुक हमें ढूंढना है, तुक वाले शब्द हमें यहाँ लिखने हैं। जैसे रवि का मैंने लिखा है कवि। अगर आपको लगता है और कोई भी शब्द है तो आप और और भी कई शब्द लिख सकते हैं यहाँ। जैसे अली, जैसे कली, उसका है अली, अली अर्थात सखी, साथी, फौज, मौज, बाकी वैसे शब्दों का मैंने उसका तुक मिलाकर यहाँ शब्द लिखा है। तो आपको और भी शब्द मिलते हैं तो आप जानते हैं तो उसे भी आप यहाँ लिख सकते हैं। उसके बाद है इन शब्दों को भाववाचक संज्ञा में बदलिए। यहाँ पे कुछ शब्द दिए गए उनको भाववाचक संज्ञा में हमें बदलना है। तो मधुर, मधुर का है मधुरता, स्वस्थ, स्वास्थ्य। इसी तरह से बाकी शब्दों का भाववाचक शब्द हमने भाववाचक संज्ञा में हमें इसे बदलना है, तो उसे मैंने यहाँ पे बदला है। उसी तरह से यहाँ पे पांचवा नंबर है, इस कविता में सूर्य, बादल, पक्षी, चाँद, तारे सभी को एक समान मानकर उनका वर्णन किया गया है। जब कविता में इस प्रकार का प्रयोग किया जाता है तो उसे मानवीकरण कहते हैं, क्योंकि इन सभी जो कारक है, कारकों को मानव का रूप दिया गया है तो उसे हम कहते हैं मानवीकरण। कविता में इसे ऐसी मानवीकरण वाली चार पंक्तियाँ छांट कर लिखिए और उनका अर्थ बताइए। तो हमने पूरी कविता पढ़ी है और कविता का अर्थ भी पढ़ा है, तो हमें उनसे चार पंक्तियाँ ऐसी निकालनी है जिसमें सूर्य, बादल, पक्षी, चाँद और तारे ऐसे जो जो है उन कारकों को मानव के रूप में दिखाया गया है, तो हमें उन चार पंक्तियों को यहाँ लिखना है। जैसे कि यहाँ पे होंगे जैसे यहाँ विहग बंदी और चारण गा रहे हैं कीर्ति गायन, छोड़कर मैदान भागी तारकों की फौज सारी, आ रही रवि की सवारी। यहाँ पे भी तारकों को मानव का रूप दिया गया है। इस तरह से हम इन पंक्तियों को भी लिख सकते हैं। फिर यहाँ पहली, पहला जो, पहली जो पंक्ति है उसे भी हम लिख सकते हैं। नौ किरण का पथ सजा है, अली कुसुम से पथ सजा है, बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी, आ रही रवि की सवारी। तो यहाँ पे बादलों को अनुचर सेवक कहा गया है जो कि मानव है, और उसे स्वर्ण की पोशाक धारी, स्वर्ण रूपी पोशाक धारण किए हुए बताया गया है। तो यहाँ भी मानव का रूप दिया गया है। तो इन पंक्तियों में से कहीं से भी आपको चार पंक्तियाँ निकालनी है और उनका अर्थ यहाँ लिखना है। उसी तरह से अगला है, सही उत्तर चुनकर लिखिए, तो टिक लगाइए। तो रवि का पर्यायवाची शब्द कौन सा होगा, सूर्य या तारा? तो उत्तर है सूर्य। उसी तरह से बाकी जो है उनका भी उत्तर इसी तरह से सही उत्तर टिक लगाना है। तो यहाँ पे बाकी जो है उनको भी इसी तरह से सही उत्तर चुनकर आपको टिक लगाना है। तो ये है इस जो हमने जो कविता पढ़ी उस कविता के प्रश्नों का उत्तर, जिसे आपको इन प्रश्नों का उत्तर आपको अपनी कॉपी में लिखना है और शब्दार्थ को आपको अपनी कॉपी में लिखकर याद करना है। बाकी जितने भी हमने अभी किए उन सभी को आप, आपको अपनी पुस्तक में ही लिखना है। धन्यवाद।